प्रचार प्रसार की बेला अब खत्म हो चुकी है लेकिन उसके बाद अब दावो का दौर चल पड़ा है चारों तरफ से जीत के दावे सुनाई दे रहे हैं ऐसे में कहा खड़ी है कॉंग्रेस और कितनी मजबूत है भाजपा यही हम जानने की कोशिश करेंगे कि किसके दावो में है कितना दम तो बीजेपी और कॉंग्रस की प्रतिक्रियाएं आप जाने की कोशिश करेंगे सबसे पहले बात करेंगे कॉंग्रस की और से नरेंद्र सलूजा जी से नरेंद्र जी स्वागत आपका MP news पर और आपसे हम यह जानना चाहेंगे कि अप प्रचार प्रसार के बाद जब दावो का दौर शुरू हो चुका है, ऐसे में कॉंग्रेस की क्या इस्तिती है, कॉंग्रेस के दावो में कितना दम है? देमान हारेंगे, धर्मी जीतेंगे, अधर्मी हारेंगे, सत्य की जीत होगे, सत्य की हार होगे यता है. जी नरीन जी दावे तो 28 के 28 सीटों के किये जा रहे हैं लेकिन फिर भी अगर कैल्पूरेट किया जाए तो आपको क्या लगता है कौन सी सीट कमजोर कड़ी है या किस सीट के आप गयारंटी दे सकते हैं जीत रहे हैं ने जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे जुडने के लिए और अपनी प्रतिक्रियाएं हमसे साज़ा करने के लिए अब बीजेपी का क्या कहना है वो भी जान लेते हैं बीजेपी अपने आपको ले कर कितनी confident है वो जाने की कोशिश करेंगे बीजेपी के और से अपना पक्ष रखने के लिए गोविंद मालू जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं गोविंद जी स्वागत आपका MP News पर और आपसे भी जानना चाहेंगे कि प्रचार प्रस करती जनता पार्टी के सरकार के कीवे कामों के कारण हमारे उमेद्वारों को बिलेगा इस बारे में हम आश्वस्त हैं और हम हमारी मतदान केंदर की हिकाई को हम परिपुष्ट और बहुत सुगठित करके हमने रखी है और उसी को केंदर मानकर हम तो तमाम अभियान हमारे अंदोलन और कारिपदती हम उसी के माद्जम से चलाते हैं इसलिए हमारा मद्दान के अंदर मजबूत है तो हमारा बूत मजबूत है तो हमारी जीत मजबूत है हम इसी बिना पर हम जीत का आत्म विश्वात भरा दावा कर रहे हैं हम बाकी किसी चल प्रपंच और पाखंड और वितंडावाद में नहीं पढ़ते हम तो जनता का दिल जीतने में रहते हैं और उस अनुसार हम सफल होंगे यह हमें उम्मीद है जी गोविन जी बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद आपका हम से जुड़ने के लिए तो बीजेपी हो या कॉंग्रिस हर एक पार्टी मजबूती से खड़ी है और अपनी अपनी जीत के दावे कर रही है लेकिन जीत का सहरा किसके सरबंधेगा जनता किस पर भरोसा मुकाबला है बड़ा दिल्चा स्पेश से जुड़ी हर एक अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे लेकिन इस खास पेशकर्श में फिलहाल इतना ही अन्य खबरिया MP News पर लगाता जारी है आप भी बने रही है हमारे साथ देखते रही है MP News धन्यवाद